असलाम अलेकुम विवर्स आज की हमारी रेसिपी है गाजर का हलवा जो बहुत ही जादा अच्छा होने वाला है तो इसके लिए हमें चाहिए 1.5 किलो गाजर ये हमने मोटी इसलिए लिये हैं क्योंकि मोटी गाजरों का टेस्ट बहुत ही मीठा होता है पतली जो होती है बहु कोड़ा सा खोया तीन सो ग्राम चीनी और सो ग्राम घी एड़ करेंगे दूद का ग्लास हमारा आदर लीटर का है इसलिए हम ये दो ग्लास एड़ करेंगे यहां पर अब हम इसमें मिलक एड़ कर रहे हैं इसके बाद हम इसको मीडियम फ्लेम पर बॉइल आ जाने तक पकाए दूद में हमारे उबाला चुका है तो अब हम इसमें अपनी गाजरों को नहिलाएंगे अच्छी तरीके से इनको सारे दूद में डालेंगे गाजर का हलवा बनाना बहुत ही असान है और सर्दियों में इसको बहुत ही जादा पसंद किया जाता है हलवे को हम मीडियum flame पर छोड़ देंगे और थोड़ी देर के बाद इसको चेक करेंगे अब हम हलवे को हलके हलके हातों से ही चलाएंगे हलवा है तो इसका मतलब यह नहीं है कि घोटते चले जाएंगे हलबे को हमें तब तक पकाना है जब तक कि हमारी गाजर अच्छी तरीके से गल नहीं जाती है सिर्फ हमें इसको गलाना है यहाँ पर हमारे 15 मिनट पूरे हो चुके हैं और हमारी गाजर कितनी अच्छी तरीके से गल चुकी है इसके बाद हम तब तक वेट करेंगे तब तक की हमारा मिल्क कम्प्लीटली ड्राइ नहीं हो जाता है तो इसको हम हाई फ्लेम पर ही रखके पकाएंगे और यहाँ पर हमारा मिल्क कम्प्लीटली ड्राइ हो चुका है तो अब हम इसमे एड़ करेंगे शुगर चीनी हमें तब ही एड़ करनी है जब हमारी गाजर गल जाएंगी उससे पहले हमें एड़ नहीं करना है अगर हम ऐसा करेंगे तो गाजर हमारी अकड जाएंगी चीनी डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और चीनी डालने के बाद हमारा हलवा पानी छोड़ देगा तो हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक कि ये ड्राइ नहीं हो जाता है अब हम इसमें आधा घी अड़ करेंगे आधा हम इसके बाद में अट करेंगे आधा गी डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से भूनेंगे जिस तरीके से हम सबजियां भूनते हैं उसी तरीके से हम हलवे को भूनेंगे अब हम इसमें अट करेंगे इलाइची पॉडर बहुत ही बहतरीन खुश्बू हो जाती है इलाइची पॉडर एट करने से हल्वे में हे दिए हे घृतरीन सि कुश्बू लाने के लिए हल्वे में इलाइची पॉडर जरूर एट करें अब हम इसमें Ass उए गा सुट हो एक करते ही हम अपने हल्वे को चलाते रहेंगे और तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारा घी हलवे से अलग नहीं हो जाता है यहां पर हमारा हलवा रेड़ी है अब हम फ्लेम आफ करते हैं और डिश आउट करेंगे हलवे को यहां पर खुश्बू बहुत ही लाजवाब आ रही है इसको थोड़े से खोई करने के बाद हमारा हलवा बहुत ही अच्छा दिख रहा है और हमारी गाजरो का कलर भी बहुत ही शांदार आया है इसको हम इस तरीके से सर्फ करेंगे थोड़े से खोए को हलवे में पहले मिक्स करेंगे ऊपर से थोड़ी सी गार्निशिंग करेंगे हमारी रेसीपी पसंद कीजिए अल्ला आफिज